Hello friends, welcome to our YouTube channel computer study centre. मैं हूं सुनील कुमार और स्वागत करता हूं अपने इस चैनल पे। हम सीख रहे हैं MS Excel और MS Excel सीखने की इस सीरीज में आज का जो हमारा टॉपिक होने वाला है वो होने वाला है Number Format. लास्ट वीडियो में हमने wrap text and merge and centre merge cell के बारे में हमने कंप्लीट पढ़ लिया था। इसमें हमने समझा था कि कैसे एक सेल में हम मल्टीपल्स लाइन लिख सकते हैं, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं परसेंटेज लिखा हुआ है, क्लास टाइम लिखा हुआ है, रोल नंबर लिखा हुआ है। एक सेल में हम दो लाइन कैसे लिख सकते हैं और हमने समझा था कि बहुत सारे सेल को एक साथ कंबाइन कैसे किया जाता है, जैसे कि यहाँ पे आप स्टूडेंट टेबल लिखा हुआ देख सकते हैं। इस टाइप का अगर आप टेबल फॉर्मेटिंग बनाना चाहते हैं, सेल को कॉम्बिनेशन करना चाहते हैं और एक सेल में मल्टीपल्स लाइन लिखना चाहते हैं, ये सीखना चाहते हैं, तो आप हमारे प्रीवियस वीडियो को जरूर देखें, जिसका लिंक आपको ऊपर आई बटन पे मिल जाएगा। और भी कंप्यूटर रिलेटेड कोर्स करना चाहते हैं तो हमारे इस डिस्क्रिप्शन को जरूर एक बार चेक करें। यहाँ पे बहुत सारे कोर्स फ्री में आपको अवेलेबल मिल जाएंगे विथ नोट्स, आपको नोट्स भी फ्री में अवेलेबल मिल जाएगा, तो डिस्क्रिप्शन एक बार जरूर चेक कर लें। तो चलिए आज का जो हमारा टॉपिक है, हम अपने टॉपिक को स्टार्ट करते हैं बिना समय गंवाए। और अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें। तो चलिए देखते हैं कि इस नंबर फॉर्मेट्स में कौन-कौन से ऑप्शंस रखे हुए हैं, जिसमें पहला ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है जनरल। जनरल का मतलब अगर हमें बताऊं तो जनरल का मतलब कि जनरल पर्पस, यानी कि इसमें हम कुछ भी लिख सकते हैं, कोई मैटर नहीं करता। डेट भी लिख सकते हैं, टाइम भी लिख सकते हैं, कोई टेक्स्ट भी लिख सकते हैं, नंबर भी लिख सकते हैं, व्हाटएवर जो हम चाहे वो सब लिख सकते हैं। तो ये हो गया जनरल पर्पस, जिसमें कि कोई स्पेसिफिक कंडीशन नहीं है, कुछ भी हम इसमें लिख सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसमें कुछ पढ़ने वाला है नहीं। नेक्स्ट जो समझने वाला है वो है यहाँ पे नंबर। नंबर का मतलब अभी आप समझेंगे कि नंबर जिसमें हम केवल और केवल अंक लिख सकते हैं। करेंसी, करेंसी का मतलब होता है मुद्रा। मुद्रा का मतलब पैसे की जहां पे एंट्री किया जाता है उसको हम करेंसी कहेंगे और उस फील्ड को हम करेंसी सेट करेंगे। कुछ वैसे ही अकाउंटिंग भी होता है, अकाउंटिंग हो गया। इसके बाद आपका शॉर्ट डेट है। शॉर्ट डेट का मतलब कि शॉर्ट में हमने डेट लिखना है, लॉन्ग डेट है, बहुत ही एक्सप्लेन करके हमने डेट को लिखना है, तो इन सारे फॉर्मेट्स का use करेंगे। अगर कहीं हमने टाइम लिखना है तो time format का use करेंगे। परसेंटेज है, फ्रैक्शन है, इस तरह के तमाम और भी बहुत सारे हैं, जैसे कि साइंटिफिक एंड टेक्स्ट है, ये सभी आपके नंबर फॉर्मेट्स हैं। एक्चुअली इनका use क्या होता है, तो बेसिक से अगर मैं बात करूँ तो इसका मतलब है कि जो हम टेबल में एंट्री करने वाले हैं वो हम क्या एंट्री करने वाले हैं ये हमें पहले ही डिसाइड कर देना चाहिए। इससे क्या होता है कि काम करना थोड़ा आसान हो जाता है और गलती होने की चांसेस कम हो जाता है। कैसे हम समझते हैं, जैसे कि ये हमारे पास स्टूडेंट टेबल रखा हुआ है। स्टूडेंट टेबल में हमें पता है कि रोल नंबर है तो इसमें हमने नंबर ही एंट्री करना है, नेम है तो इसमें हम टेक्स्ट ही एंट्री कर सकते हैं।
क्या हम नेम में 1 2 3 4 5 6 यानी कि कोई नंबर एंट्री कर सकते हैं? नहीं कर सकते। बट यहाँ पे अभी आप देखेंगे कि इस कॉलम का जो फॉर्मेट है वो कौन सा रखा हुआ है, तो जनरल है। लेकिन हम चाहें तो इसको एक स्पेसिफाई कर सकते हैं कि इसमें क्या हो, तो केवल और केवल आपका टेक्स्ट ही एंट्री हो। तो जैसे हमने इन कॉलम्स को सिलेक्ट किया, सिलेक्ट करने के बाद हम गए फॉर्मेट्स में। फॉर्मेट्स में जाने के बाद सबसे लास्ट ऑप्शन आपको मिलेगा यहाँ पे टेक्स्ट, और मैंने यहाँ पे टेक्स्ट ऑप्शन को अप्लाई किया और अप्लाई करने के बाद अभी आप कोई चेंजेस नहीं दिखेंगे, हमारे टेबल में कोई चेंजेस नहीं हुआ। बट आप यहाँ पे नोटिस करेंगे थोड़ा सा कि हमारा ये जो फॉर्मेट है वो डिफरेंस हो चुका है। जैसे कि अभी मैं इस सेल को सिलेक्ट किया, मोहन वाले सेल को, अब हम आपको दिखाया तो यहाँ पे अभी देखेंगे टेक्स्ट हो चुका है। और वैसे ही हमने कोई बाहर कोई दूसरे अदर सेल को सिलेक्ट किया तो अभी आप देखेंगे कि जनरल हो चुका है। आई होप कि आपको ये कंसेप्ट समझ में आ चुका है कि ये जो फील्ड है, जितना नाम लिखा हुआ है, ये जो कॉलम्स है इनमें टेक्स्ट हो चुका है। अब मैं अगर कहीं जैसे कि गीता लिखा हुआ है, गीता को मैंने डिलीट किया, अब मैं यहाँ पे लिख देता हूँ 100, और जैसे ही मैंने इंटर किया तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एक ग्रीन मार्क दिखाई आपको दे रहा है और ग्रीन मार्क ये हमें बता रहा है कि यहाँ पे कोई एरर है और यहाँ पे ये मैसेज भी हमें दे रहा है the number in this cell formatted as text. ये बताना चाह रहा है कि जो टेक्स्ट है, जो सेल का जो फॉर्मेट है वो टेक्स्ट है और हमने एंट्री क्या किया हुआ है तो नंबर किया हुआ है। तो आप यहाँ पे ये समझ सकते हैं कि यह हमें एरर बताने की कोशिश कर रहा है। तो मैंने इसको डिलीट कर दिया। मेरा यहाँ पे कंटेंट लिखा हुआ था गीता, मैंने फिर से गीता लिख दिया। आई होप कि आप समझ चुके होंगे कि यहाँ पे फॉर्मेट का मतलब क्या है। तो यहाँ आप जब भी एंट्री होगा तो क्या एंट्री होगा, टेक्स्ट एंट्री होगा। आगे की बात अगर हम सेल की बात करते हैं, जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है डेट ऑफ बर्थ। अब डेट ऑफ बर्थ हमने लिखना है तो डेट हम कुछ भी लिख सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए कि हमने ए बी सी डी लिख दिया, तो क्या ये डेट थोड़े ना है, नहीं। तो यहाँ पे ये हमारा रॉन्ग मेथड हो चुका है। अभी हम इसको date format में चेंज करते हैं, लेकिन अभी देखिए, अभी थोड़ा सा ध्यान देंगे कि यहाँ पे अभी जो cell format है वो क्या है, तो जनरल है, ओके। लेकिन अभी हम जैसे ही कोई डेट लिखते हैं, सपोज मैं आज का ही डेट लिख रहा हूँ, वैसे मोहन का जन्मदिन आज तो नहीं हुआ है, बट, अ, समझने के लिए हम आज का डेट लिखते हैं। आज का जो डेट है तो हम पहले मंथ लिखते हैं, पहले हमारा अप्रैल हो गया, मंथ हो गया, उसके बाद आज जो डेट है वो है 18 एंड 2021। ये मैंने आज का डेट लिखा, बस मैंने डेट ही लिखा। तो अभी आप देखेंगे कि ऑटोमेटिक यहाँ पे क्या हो चुका है, तो डेट हो चुका है। आई होप कि आप बात आपको क्लियर हो चुका होगा। और यहाँ पे date format भी आपको क्लियर हो चुका होगा कि date format में हम पहले मंथ लिखते हैं, फिर, फिर डे लिखते हैं, देन ईयर लिखते हैं। चलिए अब हम इसके डेट को सही कर देते हैं। जैसे ये मोहन है तो आज इसका जन्म थोड़े ना हुआ होगा, तो हम इसको चेंज कर लेते हैं। मान लीजिए कि आज ही का दिन था, 1999 में इनका जन्म हुआ था, तो ये मेरा डेट हो गया, ओके।
और भी यहाँ पे सीता है तो सीता का कुछ डेट होगा, लेकिन यहाँ पे जनरल है। अब मैं इन सबको क्या कर देता हूँ, सिलेक्ट करके यहाँ पे मैं डेट लिख देता हूँ। और जैसे मैंने यहाँ पे डेट, शॉर्ट डेट को सिलेक्ट कर लिया, अब मैं इसमें कोई भी डेट लिख सकता हूँ, कोई दिक्कत नहीं आएगा। अभी देखिए date format तो हमने सेट कर दिया। अभी मैं कोई एक ऐसे रैंडमली 12 मैंने एंटर किया और जैसे मैंने एंटर बटन प्रेस किया तो अभी आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ऑटोमेटिक एक डेट इन्होंने चूज कर लिया। और ये डेट कौन सा है तो 12 जनवरी 1900। अच्छा, एक कंसेप्ट बहुत ही अच्छा है, इसको ध्यान से समझिए। जो हमारा MS Excel है वो 1 जनवरी 1900 से date format को सपोर्ट करता है और लास्ट कहाँ तक करता है, 31 दिसंबर 1999, यानी कि निन्यानवे सौ निन्यानवे तक ये लास्ट जाता है। यानी कि स्टार्टिंग 1 जनवरी 1900 से करता है और लास्ट 31 दिसंबर निन्यानवे सौ निन्यानवे तक ये जाता है। मतलब कि इसी के बीच में कैलकुलेशन करेगा, इसके बाद का date format को ये सपोर्ट नहीं करेगा। इसलिए इन्होंने मैंने बस 12 लिखा तो ये 12 को ऑटोमेटिक कन्वर्ट कर दिया एक डेट में। आई होप कि आप क्लियर हो चुका होगा कि अब हम इसमें कोई भी नंबर एंटर करेंगे तो वो ऑटोमेटिक डेट में कन्वर्ट कर देगा। जैसे कि मैंने यहाँ पे लिख दिया 1000, मैंने कुछ इस तरह से नंबर 10,000 डेट दे दिया, तो अभी आप देखेंगे कि ये 10,000 को डेट में कन्वर्ट कर दिया। अब ये कैसे कन्वर्ट हो रहा है, तो 1 जनवरी 1900 से वो काउंटिंग करना स्टार्ट कर रहा है और 1000 दिन जहां पूरा वहीं का डेट उन्होंने दे दिया। तो इस तरह से यहाँ पे डेट फॉर्मेटिंग सपोर्ट कर रहा है। ओके, आई होप कि आप यहाँ पे अब समझ चुके होंगे। तो मैं आगे अब बढ़ रहा हूँ, आगे की एंट्री कर देता हूँ। मैं एक और डेट एंट्री कर देता हूँ गीता के लिए। जैसे कि मैंने यहाँ पे दे दिया आ, 6 मंथ हो गया और यहाँ पे जो डेट हो गया वो डेट हो गया सपोज 28 एंड ये हो गया 1992। तो इस तरह से हमने यहाँ पे डेट एक और फॉर्मेट दे दिया। तो अब हम तो अब हमें समझना है कि ये जो डेट्स एंट्री हो रही है, अब इस डेट के दिन कौन से हैं। अगर मैं दिन देखना चाहता हूँ, जैसे कि मोहन का जन्मदिन है 18 अप्रैल 1999 का, सीता का जन्मदिन मान लेते हैं थोड़ी देर के लिए कि 18 मई उन्नीस सौ सत्तावन को हुआ है और गीता का जो डेट है 28 जून उन्नीस सौ बानवे। मैंने कुछ इस तरह से डेट लिखे हुए। अब इनके डेज देखने हैं, यानी कि सिंपल से मैं कहना ये चाह रहा हूँ कि इसको लॉन्ग डेट में कन्वर्ट करना है। तो कैसे करेंगे, तो वही date format में हम जाएंगे और डायरेक्ट हम यहाँ से लॉन्ग डेट को कन्वर्ट कर देंगे। ओके, आप यहाँ पे देख सकते हैं एक आपको एरर मैसेज दिख रहा है, एक हैश सिंबल दिख रहा है, एक बहुत ही अच्छा कंसेप्ट आपको सीखने को मिला। ये हैश सिंबल क्या बताता है कि जो कंटेंट है, जो हमारा एंट्री हुआ टेक्स्ट है, डेटा है, वो इस सेल की विड्थ से ज़्यादा है और सेल की जो चौड़ाई है, सेल की जो साइज है वो छोटी पड़ रही है डेटा के अकॉर्डिंग। तो अब हमने क्या करना है, ध्यान से इस कंसेप्ट को देखिए। अगर इस टाइप के भी एरर आपको आते हैं तो इसको कैसे रिजॉल्व करेंगे, इसको आप देखें। तो यहाँ पे जो मेरा ये कॉलम है, डेट ऑफ बर्थ वाला जो एरिया है, इसका जो कॉलम है वो जी नंबर कॉलम है। इसके राइट बॉर्डर पे जाएंगे और यहाँ पे हम डबल क्लिक करेंगे। ओके, सिंपल हम डबल क्लिक करेंगे, बिल्कुल ये परफेक्ट अब हो चुका है। अब ये आप देख सकते हैं।
आई होप कि आपको क्लियर हो चुका होगा। एक्चुअली हो क्या रहा था कि मैंने डबल क्लिक करके इसके साइज को फिट कर दिया। जैसे अभी मैंने साइज को छोटा किया, फिर मैं साइज को रिसाइज कर लिया, तो डबल क्लिक करने से ये ऑटो फिट हो जाता है। आई होप कि आपको कंसेप्ट क्लियर हो चुका होगा। तो देखिए यहाँ पे जो मोहन है, जिसका इत्तेफाक से देखिए कि आज भी संडे है और यहाँ 18 अप्रैल 1999 को भी संडे ही था। खैर एनीवेज आगे बढ़ते हैं। तो आगे इन सब का डेट जो है आप यहाँ पे देख सकते हैं, सबका डे वाइज मंथ और पूरा का पूरा लॉन्ग डेट यहाँ पे दिखाई दे रहा है। आई होप कि आप कंसेप्ट क्लियर हो चुका होगा कि हमें क्या एंट्री करना है, ये सब कुछ हम पहले से ही डिसाइड कर सकते हैं हमारे सेल में क्या एंट्री हो। आगे हम बात करते हैं कि जैसे ये सारे स्टूडेंट्स हैं तो कोई ना कोई तो कोर्स कर रहे होंगे। सपोज जैसे कि मैंने बात किया कि ये बंदा जो मोहन है ये ट्रिपल सी कोर्स कर रहा है, सीता है तो सीता भी कोई कोर्स कर रही है, जैसे कि मैंने कहा O level एक कोर्स है ये भी कर रही है, गीता जो है वो A level कोर्स कर रही है, सुरेश जो है ये ADCA कोर्स कर रहा है, एंड प्रिया जो है सपोज ये मान लीजिए कि ये कर रही है बीसीए। ओके, अब ये कोर्स है तो कोर्स के तो कोई फी होना चाहिए और इस टेबल में फी का कोई कॉलम है नहीं, तो हम एक ऐसा करते हैं कि एक कॉलम ऐड करते हैं। हमने क्लास के पहले ऐड करना है तो हमने यहाँ से एक और कॉलम ऐड कर लिया। ओके, अगर इसमें आपको कोई दिक्कत आ रहा है तो मैं इसको सेपरेट वीडियो में समझाऊंगा कि हम कैसे कोई सेल को इंसर्ट कर सकते हैं। ओके, मैंने यहाँ पे लिख दिया कोर्स फी, मैंने यहाँ पर डायरेक्ट फी लिख देता हूँ, ठीक है। अब जैसे ट्रिपल सी कोर्स है तो ट्रिपल सी कोर्स का क्या फी है, तो सपोज मान लो कि मैंने यहाँ पे लिख दिया थ्री थाउजेंड, मैंने लिखा ये कोर्स का फी है, लेकिन यहाँ पे जो थ्री थाउजेंड लिख रहा है मैं ये चाह रहा हूँ कि यहाँ थ्री थाउजेंड के पहले डॉलर साइन या रुपीज़ का साइन या फिर कुछ ऐसा सिंबल्स आए जिससे हमें पता चले कि ये रुपये की बात की जा रही है। अब तीन हज़ार क्या है, मान लो कि हम यहाँ पे हेडिंग चेंज कर दें, हेडिंग मान लो कि ये हमारा हो गया नंबर, तो ये तीन हज़ार नंबर भी तो हो सकता है, आईडी भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, लेकिन हम चाहते कि नहीं, यहाँ पे जो फॉर्मेट्स हो रहा है फी की, तो फी में स्पेसिफिक रुपए का साइन आना चाहिए। ओके, तो अभी मैं इसको डिलीट करता हूँ। सबसे पहले मैं इस एरिया को सिलेक्ट करता हूँ और इसमें मैं क्या करूँगा, यहाँ से मैं करेंसी अप्लाई करने वाला हूँ। ध्यान दीजिएगा, अभी मैं क्या अप्लाई करने वाला हूँ, करेंसी। करेंसी का मतलब होता है मुद्रा, रुपए की बात की जा रही है। तो अभी मैं यहाँ से करेंसी अप्लाई करूंगा। अभी मैंने यहाँ पे करेंसी अप्लाई कर दिया हूँ, तो अभी आप देख सकते हैं कि यहाँ पे इसका जो फॉर्मेट्स है वो चेंज हो चुका है। लेकिन अभी एक और दिक्कत आएगा, जैसे कि हमने यहाँ पे लिखा थ्री थाउजेंड और जैसे मैंने एंटर बटन प्रेस किया तो अभी आप देख सकते हैं कि यहाँ पे क्या हो रहा है, तो डॉलर साइन लगा रहा है। लेकिन हम चाहते हैं कि नहीं, डॉलर साइन तो अमेरिकन है और चूंकि हमारा सॉफ्टवेयर अमेरिकन है इसलिए यहाँ पर डॉलर साइन use कर रहा है, बट हम चाहते हैं कि नहीं, हमारा इंडियन साइन आना चाहिए, इंडियन करेंसी का साइन आना चाहिए। तो हम कैसे करेंगे, तो फिर से मैं इन एरियाज को सिलेक्ट कर रहा हूँ। ओके, और यहाँ पे अभी आप देखेंगे, नोटिस करेंगे, बिल्कुल मैं सिंपल बता रहा हूँ, वैसे और भी फॉर्मेट्स में हम डिटेल अंदर जाके देख सकते हैं, बट यहीं पे मुझे मिल जाएगा। ये जो डॉलर साइन आपको दिख रहा है, इसके एरो पे मैंने क्लिक किया और यहाँ पे मुझे दिख रहा है इंग्लिश इंडिया, और मैंने इस इंग्लिश इंडिया को सिलेक्ट कर लिया। ओके, और जैसे ही मैंने सिलेक्ट कर लिया, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इंडियन रुपीस की करेंसी आ चुका हुआ है। और मैं आगे एंट्री करता हूँ, जैसे कि O level कोर्स है तो O level कोर्स की जो अमाउंट है, जैसे सपोज मैंने यहाँ पे दे दिया टेन थाउजेंड।
ओके, और ये टेन थाउजेंड हो गया। और ADCA को A level की कोर्स है तो A level कोर्स को मैंने सपोज मान लिया कि मैंने ले दिया ट्वेंटी थाउजेंड। और फिर ADCA कोर्स है तो ADCA कोर्स का मैंने दे दिया eighteen thousand. And BCA course है तो बीसीए कोर्स जो है ये पूरे ग्रेजुएशन लेवल का कोर्स है, तो इसमें टोटल खर्च आएंगे। सपोज मान लेते हैं कि हमने यहाँ पे पचास हज़ार रुपये यहाँ पे हम लिख देते हैं, जो कि बहुत ही कम है। और मैंने यहाँ पे एंटर किया तो अभी आप देख सकते हैं कि जितने भी मैंने कोर्स की एंट्री की है, जो अमाउंट की एंट्री की है, यहाँ पे ऑटोमेटिकली ये जो करेंसी का साइन है अपीयर होते चला है। हम बार बार नहीं सेट किए, एक बार हमने सेट कर दिया, वो जब जब हम एंट्री करते जा रहे हैं वो ऑटोमेटिक ये साइन ऑटोमेटिक लगा दे रहा है। I hope कि ये सारी बातें आपको क्लियर हो पा रहा होगा। अगला जो फील्ड है ये है क्लास टाइम। सपोज इन लोगों का कुछ क्लास टाइम भी हो रहा होगा तो क्लास टाइम की हम एंट्री करेंगे तो हमें अब पता है, अब आप सोच सकते हैं कि यहाँ पे जो हम फॉर्मेट्स अप्लाई करेंगे इसमें हम क्या एंट्री करेंगे, तो टाइम एंट्री करेंगे। तो हम पहले ही इसको बता देते हैं कि हम इसमें टाइम एंट्री करने वाले हैं। अब चूंकि टाइम एंट्री करना है तो हम तो डेट वाला फॉर्मेट नहीं ना अप्लाई करेंगे, बिल्कुल। अब हमने क्या अप्लाई करना है, टाइम अप्लाई करना है, तो हमने टाइम सेलेक्ट कर लिया। अब देखो जैसे हमने केवल टू लिखा तो यहाँ पे ऑटोमेटिकली कुछ दिखा रहा है, जैसे कि यहाँ पे क्या आ गया, ट्वेल्व बजा दिया। अब मैंने केवल टू लिखा था तो टू को उसने क्या समझा था कि टू को डेट समझ लिया था, और डेट को अभी आप यहाँ पे फॉर्मूला बार पे थोड़ा सा फोकस करेंगे तो यहाँ पे दिख रहा है कि एक दो जनवरी उन्नीस सौ, ठीक है, मैंने केवल टू लिखा था तो यहाँ पे वो डेट को समझ लिया था और डेट को समझने के बाद पूरा और बारह बजा दिए। तो ये कुछ इस तरह से आया जिसमें कि आपके सेल में केवल और केवल टाइम दिख रहा है, डेट को डिस्प्ले नहीं करा रहा, बिकॉज कि हमने time format को सिलेक्ट किया। तो खैर हम थोड़ा सा अच्छे से करते हैं, इसको हम डिलीट करते हैं और मैं कुछ एक स्पेसिफिक टाइम देता हूँ, जैसे कि हमने दो बज के आ, हमने दिया पचास मिनट, और जैसे मैंने एंटर बटन किया तो अभी आप देख सकते हैं कि दो बज के पचास मिनट तो हुआ लेकिन एएम हो गया। हम चाहते हैं कि नहीं दो बज के पचास मिनट हो लेकिन पीएम हो, तो अब हम कैसे करेंगे, तो दो कब बजेगा, जैसे कि बारह बजने के बाद हम एक और दो फिर से काउंटिंग करने लगते हैं, दोपहर के बारह बजने के बाद एक और दो हम फिर काउंटिंग करने लगते हैं। तो अभी हम जैसे लिखते हैं कि चौदह बज के फिफ्टी मिनट्स, ठीक है, और हमने यहाँ पे एंटर बस किया तो अभी आप देख सकते हैं कि फिर से वो दो बज के पचास मिनट हो गया, बट इस बार क्या हुआ है तो पीएम हो चुका है। आई होप कि आपको क्लियर हो चुका होगा कि ये कैसे ये वर्क कर रहा है। तो डेट एंड टाइम भी हम यहाँ पे use कर सकते हैं। आई होप कि ये अंडरस्टैंड कर पा रहे होंगे आप। अगर मैं एक और फॉर्मूला की मदद से बताऊं, जैसे कि आज का और अभी करंट टाइम मैं लिखना चाहूँ, जैसे कि अभी जब ये वीडियो रिकॉर्डिंग हो रहा है तो इस टाइम का अगर मैं टाइम लिखना चाहूँ तो मैंने अप्लाई किया नाउ फंक्शन, और जैसे मैंने एंटर बटन प्रेस किया तो अभी आप देख सकते हैं कि अभी जो टाइम हो रहा है दस बज के चौदह मिनट छप्पन सेकेंड पी एम। अभी रात के दस बज के पंद्रह मिनट हम मान के चलते हैं कि हो रहे हैं, और ये अभी रियल टाइम दिखा रहा है। लेकिन हमें पता है कि अगर हम जनरल में कहीं, मतलब कि अभी ये जो मैंने सेल सेलेक्ट किया है ये क्या है, तो जनरल कैटेगरी में आ रहा है। तो जनरल कैटेगरी में अगर हम इक्वल टू नाउ फंक्शन का use करते हैं तो अभी आप देखेंगे कि यहाँ पे डेट एंड टाइम दोनों साथ के साथ दिखाई दे रहे हैं।
आई होप कि आपको क्लियर हो पा रहा होगा कि यहाँ पे क्या आ रहा है, डेट एंड टाइम दोनों आ रहे हैं, बट इसमें क्यों आ रहा है, इसमें क्या आ रहा है, तो इस सेल में केवल और केवल टाइम आ रहा है बिकॉज कि हमने time format को चूज किया। तो जैसा हमारा सेल का फॉर्मेट होगा डेटा एंट्री उसी फॉर्मेट में होगा, ये अब आपको क्लियर हो चुका होगा। ओके, तो आगे हम समझते हैं परसेंटेज को देखते हैं। तो परसेंटेज का मतलब यहाँ पे लिख रहा है प्रेजेंट परसेंटेज, प्रेजेंट। अब ये जो मोहन है कितना दिन प्रेजेंट है उसके परसेंटेज में हमने एंट्री करना है। जैसे कि होता है कि आपका कॉलेज या स्कूल की पॉलिसी होता है कि एटलीस्ट 80% स्टूडेंट का अटेंडेंस होना चाहिए, प्रेजेंट होना चाहिए। ओके, तो हम कुछ अटेंडेंस की एंट्री करने वाले हैं, लेकिन वो कैसे होना चाहिए, तो परसेंटेज में होना चाहिए। तो अब हम यहाँ पे पहले ही क्या कर लेंगे, सेल को सिलेक्ट कर लेंगे, फील्ड को, और फिर यहाँ से हमने परसेंटेज वाला साइन अप्लाई कर दिया। अब हम यहाँ पे एंट्री करें, जैसे कि ये जो मोहन है ये हमारे स्कूल में या कॉलेज में कितने दिन प्रेजेंट रहा है, तो 78%। आई होप कि ये समझ आ रहा होगा। जैसे हमने केवल 78 लिखा, परसेंटेज साइन ऑटोमेटिक लगा लिया। तो और भी हम एंट्री करते हैं, जैसे कि ये बंदा जो है सीता जो है, सीता कितना दिन है, तो 90% प्रेजेंट है। गीता जो है 92% है। सुरेश जो है, सुरेश जो है ये आ रहा है 85%। प्रिया जो है ये 99% है। तो जैसे ही हमने परसेंटेज लिख रहे हैं तो ये ऑटोमेटिकली परसेंटेज लग जा रहा है। अब परसेंटेज के बाद भी अगर हम कोई पॉइंट्स देना चाहते हैं तो दे सकते हैं। अगर हमें पता है कि पॉइंट्स में एंट्री नहीं करना है तो हमारे पास एक बहुत ही बेहतरीन ऑप्शन है यहाँ पे डेसिमल पॉइंट्स को रिमूव करने के लिए। जैसे कि अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे डेसिमल पॉइंट्स हमारे रिमूव हो रहे हैं। साथ के साथ इधर सेल में भी आप देखते रहेंगे, मैं साथ के साथ दोनों दिखा रहा हूँ। जैसे मैंने यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ तो ये बढ़ रहा है और इधर क्लिक कर रहे हैं तो घट रहा है। तो डेसिमल पॉइंट्स आपको देने हैं, कितने देने हैं, नहीं देने हैं, ये सब कुछ आप अपने हिसाब से डिफाइन कर सकते हैं। आई होप कि ये सारी बातें आपको क्लियर हो चुकी होंगी। अगर फिर भी कोई डाउट्स रह रहा है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। बेसिकली इस फॉर्मेट का काम है, इस क्लास का जो मेन मोटिव है ये क्या है कि देखो हमने एंट्री हर जगह पे क्या करें, नंबर ही एंट्री करें। जैसे कि यहाँ पे हमने नंबर ही एंट्री किया है, 1 2 3 4 5 ही एंट्री कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ डेट में भी, टाइम में भी, फी में भी, लेकिन इन सब का एक रूप देना, एक प्रारूप देना कि ये जो नंबर एंट्री हुआ है ये एक रुपया है, ये जो नंबर एंट्री हुआ है ये एक टाइम है, और ये जो नंबर इनपुट हुआ है ये एक परसेंटेज है। इसकी एक पहचान देना, एक उनका रूप देना, इसको हम कह सकते हैं उनका एक फॉर्मेट देना, उसके लिए हम Number Format का use करते हैं। मुझे उम्मीद है कि इसको आपने बहुत ही अच्छे से एंजॉय किया होगा, अंडरस्टैंड किया होगा और इसके सारे कंसेप्ट आपको क्लियर हो चुके होंगे। और मैंने एक रियल लाइफ प्रोग्राम के ऊपर हमने काम करके दिखाया कि अगर हमने कोई रियल लाइफ पे काम करना है तो हम इस तरीके से काम कर सकते हैं, ताकि हमें बार बार परसेंटेज साइन लगाना ना पड़े, बार बार हमें ए एम पी एम ना लिखना पड़े, या फिर बार बार हमें रुपीज़ का साइन नहीं लगाना पड़े, या फिर अगर हम कोई डेट लिख रहे हैं तो हमने शॉर्ट डेट लिख लिया, उसको लॉन्ग डेट में कन्वर्ट करना है तो हमें बहुत ही ईजी वे में कर सकते हैं। तो ये तमाम बातें हम Number Format के मदद से कर सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा और इस वीडियो को आप एक लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें ताकि बाकी सारे लोग इस वीडियो के मदद से इजी वे में और आसान हिंदी में और फ्री में कंप्यूटर नॉलेज गेन कर सके, कंप्यूटर में एक अच्छा नॉलेज हासिल कर सके और अपने लाइफ को, अपने कैरियर को सेट कर सके। Thanks for watching this video and take care. Bye bye.